हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब और आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। दोस्तों, आज किसी वजह से मैं रात को नौ बज के छः मिनट का लाइव सेशन नहीं कर पाऊंगा। I am so sorry for that, but आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। आपके जितने भी हम लेवल एनालिसिस बातें करते हैं, जितने भी आपके स्टॉक्स वहाँ पे मैं सुनता रहता हूँ, वो मेरे पास लिस्ट सामने है मेरे कंप्यूटर पे, और कोशिश करता हूँ इस वीडियो के अंदर में छोटी सी वीडियो होगी, कंपाइल्ड वीडियो रहेगी, तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी जाने वाला नहीं है। और कल, अ, शायद पोस्ट, अ, कोशिश करेंगे, कल अवेलेबल हुए तो कल मिलेंगे, नहीं तो, अ, जो भी अवेलेबिलिटी होगी आपको वीडियो जरूर पोस्ट होगी। So in this video we will discuss about Nifty, Bank Nifty, Avanti Feeds, HDFC Bank, HDFC, what all you discuss is Bank of Baroda, Asian Paints, Godrej Properties, Torrent Pharma, Bharti Airtel, Wipro, Just Dial, State Bank, Vipul, Coal India and many more stocks. जो भी पॉसिबल होंगे, जब 10-20 स्टॉक्स ताबड़तोड़ बताने की कोशिश करता हूं। I hope you will analyse this stocks of your own और अपनी एनालिसिस, अपनी स्टडी करने के बाद इन पे ट्रेड लेंगे, क्योंकि दिए गए लेवल्स पे ट्रेड करेंगे तो कोई भी हमारी गारंटी नहीं है। ऐसा यूट्यूब का कहना है, ऐसा एक डिस्क्लेमर है which you have to follow, and I am also following that disclaimer. And those who are from Bengaluru, Karnataka and they are willing to join the class, this master class, this class is available for you guys only. Uh, I think now three, four, three seats are left, uh, while I'm shooting this video, and I'll close once these three, uh, three, four seats are closed, and, uh, uh, next Bangalore session will happen only and only after 3 months, guys. 3 महीने से पहले कोई भी सेशन नहीं होगा। तो if you are planning, go get it, come and meet me. Personal सीखने का जो मज़ा है वो ऑनलाइन सीखने का मज़ा नहीं है गाइस। ऑनलाइन बहुत करके देखा है, किसी न किसी का इंटरनेट खराब होता है, किसी को समझ नहीं आता है, किसी के एक्सप्रेशन मुझे नहीं दिखाई देते हैं, किसी कोई मेरे एक्सप्रेशंस नहीं पकड़, पकड़ पाता है, ना ही कोई अपने सवाल पूछ पाता है। तो इन सब प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए मैं ऐसे टाइम पे भी, ऐसे सेंसिटिव टाइम पे भी आपसे मिलने के लिए वन टू वन आता हूँ गाइस। मैं चाहूँ तो घर बैठ के अपना पैसा बचा सकता हूँ। मैं क्यों फ्लाइट की टिकट्स बुक कराऊँ, मैं क्यों हॉल बुक कराऊँ, क्यों मुझे लंच थ्रो करना है लोगों के लिए, क्यों मुझे ब्रेकफास्ट अरेंज करना है। बट मुझे लगता है कि लोगों से मिलने के बाद जो इंटरेक्शन होता है, जो फैमिली बनती है, जो बॉन्डिंग डेवलप होती है दोस्तों, वो कमाल की है और वो एक लाइफ लॉन्ग रिलेशनशिप है। और दोस्तों, इस सेमिनार में क्या-क्या मिलने वाला है आपको मालूम ही होगा। हम लोग ऑप्शन चेन एनालिसिस करने वाले हैं, बहुत ही डीपली तरीके से करने वाले हैं। हम चार्ट एनालिसिस करने वाले हैं, बहुत ही सिंपल चार्ट एनालिसिस जो कहीं भी नहीं मिलेगा। हम वो प्राइस एक्शन सीखेंगे जो आपको किसी किताब में नहीं मिलने वाला है। हम वो ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी देखेंगे कि स्टॉक का ब्रेकआउट कैसे होता है। आप देखिए, लाइव सेशंस में आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं। ये लाइव सेशंस में मैं अपने ब्रेकआउट्स कैसे निकालता हूँ, मैं कितना स्ट्रॉन्ग कैसे होता हूँ, मैं नंबर को नंबर गेम क्यों कहता हूँ, मैं Stock market को नंबर गेम क्यों कहता हूँ, ये कन्विक्शन क्यों है, ये स्ट्रेंथ क्यों है मेरी लैंग्वेज के अंदर भी, ये आपको बताने वाला हूँ। ये स्टॉक्स को कैसे चूज किया जाए, अगर स्टॉक को चूज कर लिया है और आप अगर स्टॉक में फंस गए हैं तो उस स्टॉक से लॉस से बाहर कैसे आ जाए, उस स्टॉक से पैसा कैसे कमाया जाए। दोस्तों, Stock market एक खजाना है, एक समंदर है, आप जितना मर्जी चाहे इसमें से निकाल सकते हैं, बट आपको पता होना चाहिए वो है कहाँ। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप समंदर के किनारे पे बैठ के आप सोचेंगे आपको खजाना मिल जाएगा। No, you have to deep dive into the sea. तो सी के अंदर जाना पड़ेगा। ये सी है, ये समंदर है। चलिए देखते हैं, वो तो सीखने सिखाने का सिलसिला चलता रहेगा। जो आना चाहते हैं मोस्ट welcome, नहीं आना चाहते उनका भी most welcome. And thank you so much for watching this channel. And if you are not subscribe this channel yet now, do subscribe it and please press the bell notification so that You don't miss my any of the notifications. So now that, guys, I have told you that 15,006 is very very crucial level for Nifty. मैंने आपको बहुत क्लियरली कहा है, बी अ trend trader. 15,006 तोड़ता है लॉस बुक करो या शॉर्ट मारो, नीचे आओ, 15,006 से ऊपर का स्टॉप लॉस लगाओ। अगर आज भी अगर किसी ने 15,006 से नीचे जब निफ्टी चली थी वहां पे अगर आपने स्टॉप लॉस लगाया होगा, गाइस मैं अपनी स्क्रीन साथ में देख रहा हूँ तो प्लीज don't mind कि मैं साइड में क्या देख रहा हूँ। आज का मैं जरा सा एक बार लो देख लेता हूँ। आज का लो रहा फिर 14,955, तो 15,006 से जब नीचे निफ्टी चली थी, जो 20-30 रुपए खाने वाले लोग हैं उनको तो आराम से मिल गए होंगे, नहीं तो 15,006 से ऊपर अगर किसी ने स्टॉप लॉस लगाया होगा, मान लीजिए 5-10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाया, तो बैंक निफ्टी में आपका स्टॉप लॉस उड़ गया, कोई बात नहीं। निफ्टी में स्टॉप लॉस उड़ने का क्या मतलब है? मतलब मैंने आपको कहा है 15,006 से ऊपर जब बाजार चलेगा तो आपको बाय करना है, फिर 15,006 से नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है 5-10 पॉइंट का, तो वहां पे मान लीजिए आपने 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाया होता तो Nifty went all together towards 15,159, rocking 150 points. Guys क्या चाहिए आपको? अगर आपका 10-20 पॉइंट का दो बार स्टॉप लॉस हिट हो गया और आपको 160 रुपए 150 रुपए खाने को मिल रहे हैं, मतलब in nutshell you are actually gaining 130 140 rupees. आपको इससे ज्यादा क्या चाहिए guys? Try to trade with the trend. These are the very very important crucial level. And tomorrow also, now Nifty has crossed and closed above 15,129, which is a very very good closing price uh, according to me. Now my stop loss will be shifting to 15,129. 15,129 के ऊपर में मेरा ब्रेकआउट रहेगा, ये मतलब एक ब्रेकआउट फॉर द डे रहेगा, एक स्विंग में स्टॉक चला जाता है। Now my Nifty targets above 15,129 will be 15,252. This will be my first target and first resistance which Nifty will face. 15,252 will be the very very strong level to watch out. वो क्रॉस होता है तो you will be happily seeing Nifty crossing 15,376 and eventually can hit 15,500 also. But be cautious, बाजार में सावधानी से रहना बहुत जरूरी है। You have to keep your strict stop losses below the breakout and breakdown levels which I am telling you. So now the breakout and breakdown level will be 15,129. उसके नीचे थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगाइएगा, राइट कीजिए ट्रेंड के साथ में, गिरता है वहां से बेचिए थोड़ा सा 15,129 के जरा सा ऊपर 10 रुपए ऊपर स्टॉप लॉस लगाइए, सेल कीजिए। स्टॉप लॉस एक दो बार कटते हैं, कटने दीजिए। This is the part of traders life. अगर ट्रेडर 10-5 रुपए के स्टॉप लॉस से निफ्टी में डर गया, वो मर गया, वो घर गया। Guys you don't have any right to stay into the market. अगर आप स्टॉप लॉस नहीं झेल सकते, अगर आपको नहीं मालूम कितना लॉस मैं ले सकता हूं, हाउ कैन यू ट्रेड यार? मतलब Trading करने के लिए आप सब कुछ करने को तैयार बैठे हो, but you are not able to digest the stop loss. पता है कहानी क्या है? लोगों को एक्चुअल में यही नहीं मालूम स्टॉप लॉस लगाना क्या है। Stop loss shall always be placed at the crucial levels, crucial support और crucial resistances. Yes, उससे पहले अगर बीच में बिटवीन द ट्रेंड अगर आप स्टॉप लॉस लगाएंगे तो भाई नुकसान आपका होना ही है, कोई आपको बचा नहीं सकता। Even no, not even me and not even God can help you. I don't know God will be trading stock market और नॉट, मुझे मालूम नहीं भगवान सट्टा मारता है नहीं मारता है, बट अगर आप मारते हो तो भाई स्टॉप लॉस के बिना सट्टा मत मारो, बड़ा डेंजरस है, ठीक है। So these are the levels for bank for Nifty and once Nifty crosses below 15,129, मैं रोज बोल रहा हूं these are the levels which will be intact for the markets. Yes, 15,129 से नीचे निकलता है, दस रुपए दस पंद्रह रुपए का स्टॉप लॉस रखो, बेचो, 15,006 के आसपास प्रॉफिट बुक करो, वापस से निफ्टी डेढ़ सौ डेढ़ सौ पॉइंट आपको दे देगी। Market is hugely volatile, it is not volatile, it is hugely volatile these days. मतलब 100 रुपए ऊपर 100 रुपए नीचे निफ्टी आपको आराम से दे रही है।
बशर्ते आपको you have to wait for that target price to come, आपको उसका वेट करना पड़ेगा। अगर आप वेट नहीं कर सकते please go away from the market guys, ये मार्केट आपके लिए नहीं बनी, हाथ जोड़ के बोलता हूँ। और हाँ, लाइव सेशन में कुछ लोगों को मैंने कहा कि ये गरीबों के मार्केट नहीं गाइस, अगर आप लोगों को मेरा वर्ड वो खराब लगा होता है I am really sorry, but मैं आपको समझाना चाहता हूँ इस गरीब का क्या मतलब है। जैसे मुझे किसी ने कहा कि सर हम गरीबों के लिए कुछ कर दीजिए, भाई आप रोज का दस हज़ार रुपये का लॉस खा लेते हो, कौन गरीब दस हज़ार रुपये का लॉस खाता है यार? गरीब आदमी तो वो है जिसके सर पे छत नहीं है, जिसके पास रोटी कपड़ा मकान नहीं है, बड़ी मेहनत करता है, दो सौ रुपये की दिहाड़ी पे काम करता है, डे वेजेस करता है, है ना, वो वो गरीब मुझे समझ में आता है। बट अगर मैं और आप Stock market में रोज पाँच हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार रुपये स्टॉप लॉस खा लेते हैं, लॉस खा लेते हैं, हम गरीब कहाँ से हुए यार? हम तो करोड़पति हो गए। पाँच हज़ार रुपये का रोज का लॉस का मतलब अगर महीने के तीस बीस दिन अगर काम कर रहे हो, रोज तीन हज़ार रुपये स्टॉप लॉस लगा रहे हो, सोचो भाई कितने बड़े अमीर हो यार आप, आप गरीब कहाँ से हो गए? तो मेरे कहने का मतलब है मैं इस Stock market के गरीबों को जानता हूँ, ये Stock market के गरीब जो दिखावा करते हैं मैं बड़े अच्छे से जानता हूँ। I mean to stock market for last nineteen years. Those who know me, I had been with the top broking companies in, in the country, namely India Bulls, Religare, Karvy, Motilal Oswal, Anand Rathi. I have been to these companies, right? I know all this broking stuff, I know the गरीबी ऑफ द क्लाइंट्स, मैं सब समझता हूँ। कोई गरीब आदमी Stock market में पैसा कमाने नहीं आता, मैं आपको बता दूं, कोई भी नहीं आता है, ठीक है ना। और जो रोज लॉसेस खाता है वो गरीब होता ही नहीं। चलो coming back to the point, after the Nifty net let us go back to Bank Nifty. And guys don't miss the Bangalore class, only few days are left, just five days are left guys. और मेरे हिसाब से अगर आपको काम करना है बैंक निफ्टी में, तो Bank Nifty how will this behave now? There was a very very good buying pressure in the Bank Nifty today. Bank Nifty ने बड़ा अच्छा थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास की क्लोजिंग आपको दी है, बहुत ही शानदार क्लोजिंग, बहुत ही अच्छा पुल बैक, thirty five thousand six hundred twelve का बैंक निफ्टी का लो रहा। और बैंक निफ्टी को अगर हम देखने की कोशिश करें थर्टी फाइव थाउजेंड जो आज की क्लोजिंग है हम पकड़ लेते हैं thirty five thousand nine forty eight के आसपास की हो रही है, तो thirty five thousand nine forty eight के आसपास की क्लोजिंग है। What Bank Nifty saying? Yes, Bank Nifty का अब next breakout will come out thirty six thousand one hundred, छत्तीस हज़ार एक सौ, छत्तीस हज़ार एक सौ is the key level to watch out for Bank Nifty guys. Yes, इसके ऊपर Bank Nifty will rocket again towards thirty six thousand two ninety, thirty six thousand four eighty one, thirty six thousand six seventy two. These are the swing targets. Yes, breakout will happen above thirty six thousand one hundred. Now this is very very crucial resistance to be crossed by the Bank Nifty. और छत्तीस हज़ार एक सौ को अगर नहीं क्रॉस कर पाती है, वापस से गिरने लगती है, तो thirty five thousand nine hundred sixteen, thirty five thousand nine hundred sixteen will act as a mother of all support for the intraday. और उसके नीचे Bank Nifty will come back to thirty five thousand five hundred level. But पूरे चांसेस है, नाइन्टी परसेंट चांसेस है थर्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड को क्रॉस करेगी और छत्तीस हज़ार छह सौ के आसपास तक बैंक निफ्टी चल सकती है। तो these are the level done for Nifty and Bank Nifty. Now I am taking few stocks which are asked in the live session by my viewers and I love you guys. आप बार बार आते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। Like Vikas, I think Vikas Sharma is the person who asked M S T C. Vikas, अगर आप सुन रहे होंगे सेशन को, you love it man. मैंने आपको लाइव सेशन में के साथ साथ में आपका वीडियो में भी नाम दे दिया मैंने, राइट।
सो now इसमें प्रॉफिट बुकिंग है, मैंने आपको कहा था कि यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। It could not cross 356 के आसपास में और 349 का हाई लगाने के बाद में लो लगाया 332 का और 327 के आसपास में एमएसटीसी क्लोज हुआ है। 322 के आसपास में एमएसटीसी क्लोजिंग दिखाई दे रही है। Now the crucial support for MSTC will be 319, 319 टूटता है क्योंकि 324 का ब्रेकआउट लेवल था, 324 को तोड़ दिया है। तो now do not buy MSTC. अगर आपको बाय रखना है तो 324 से ऊपर में ही बाय रख सकते हैं। This is the very very strong level to watch out. 324 के ऊपर में फिर से ब्रेकआउट आएगा गाइस, थोड़ा सा नीचे का स्टॉप लॉस लगाना चार पांच रुपए का, आधा परसेंट, एक परसेंट, पौना परसेंट, जितना आपको लगे पॉइंट टू फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस लो। रिस्क रिवार्ड रेशियो अपनी तय करो, ठीक है ना। बीस पॉइंट ऊपर खाने तो कम से कम पांच या दस रुपए का स्टॉप लॉस लेकर रखो इंट्राडे वाले। swing trading वालों को स्टॉप लॉस करने की जरूरत नहीं है, उनको एवरेज करना चाहिए नीचे के लेवल पे। Now if it trades below 319 tomorrow, 319 के नीचे चलता है गाइस, 325 का स्टॉप लॉस रखना, 324 का स्टॉप लॉस रखना, क्योंकि उसके ऊपर में वापस ब्रेकआउट मिलेगा, झटका आ सकता है। और नीचे में it can fall back to 310, eventually 302, और उसके नीचे चलता है तो 200 टू 289, वहां पे फिर से बाय करना, बिंदास बाय करना, फिर एक बॉटम बनाएगा, फिर से एमएसटीसी ट्रेड करेगा। Now I will take Avanti Feeds now, ठीक है। अवंती फीड्स बहुत पूछा जाता है सेशन के अंदर में, तो मैं उन सब लोगों को बिल्कुल भी नाराज नहीं करूंगा। अवंती फीड्स ने आज टच किया, 498 का हाई लगाया, 485 का लो लगाया और 486 के आसपास की क्लोजिंग है। तो अवंती फीड्स का बिहेवियर कैसा रहने वाला है ये देख लेते हैं। हालांकि सेलिंग है, बिल्कुल भी बाइंग रिकमेंड नहीं करूंगा। 484 के नीचे में this is weak stock now, 484 के नीचे बिल्कुल वीक हो जाएगा। 486 की क्लोजिंग है, खाली दो रुपए से ये मेरे सेलिंग जोन में एंटर करते करते रह गया। अगर कल ओपनिंग इसकी 484 से नीचे हो जाती है गाइस, फोर एटी फोर से नीचे it will slide back to 460 level, 471 के आसपास का एक हर्डल होगा इंट्राडे में, उसको क्रॉस करेगा तो 462, 462 के बाद इवेंचुअली 441, वहां पे हम इसको सोच सकते हैं बाय करने के लिए। अगर इंट्राडे में किसी वजह से बाइंग आती है, 484 से ऊपर सस्टेन करता है, वॉल्यूम बेस्ड बाइंग आने लग जाती है, आई थिंक वापस से आपको पाँच सौ रुपये के भाव मिल जाएंगे, but chances are dim, 80% chances है इसके नीचे गिरने के। तो इसके बाद हम देख लेते हैं H D F C bank. इस लाइव सेशन में आप लोगों ने पूछा था H D F C bank नहीं चल रहा, मैंने कहा H D F C bank flag pattern बना रहा है, आपको याद होना चाहिए। कल ही मैंने कल के लाइव सेशन में कहा था H D F C bank का फ्लैग पैटर्न बन रहा है, डेली चार्ट के ऊपर में जाके देखो। और मैंने आपको कहा था ब्रेकआउट देने वाला स्टॉक है। कल का जो लो था, कल का लो था 1519 के आसपास का, मैंने कहा था 1501 या 1506 के आसपास का, मैंने आपको कहा था कि इसमें एक स्टॉप लॉस लगाना, मैं देख लेता हूँ क्या कहा मैंने आपको कहा था। यस यस 1521 के ऊपर में इसका ब्रेकआउट आ जाएगा, मैंने कहा था 1560 का लेवल रहेगा और 1600 के लिए ये स्टॉक चलेगा। गाइस कहाँ बंद हुआ है भाई? हाई पे बंद हुआ है 1565 पे, 1565 का हाई है और पंद्रह सौ तिरसठ, फिफ्टीन सिक्सटी थ्री पे क्लोज हुआ है। ब्रेकआउट, ब्रेकआउट सीखो, ब्रेकआउट पे काम करो, स्विंग पे काम करो, पैसा बनता है भाई। खाली आ, ऐसा नहीं होता कि आपने किसी से सोच के बाजार में आए हो, पैसा लगाना है, लगा दिया कहीं पे भी, आप परेशान है क्या करें क्या करें क्या करें, ऐसा नहीं होता है। स्टॉक को एनालिसिस करो, देखो कहाँ से चलेगा, क्या ब्रेकआउट आएगा, ब्रेकआउट करना सीखो ना भाई। ये क्लास में ब्रेकआउट करना सिखाता हूँ, ठीक है। और जितने पुराने स्टूडेंट इसको देख रहे हैं, अगर अभी तक आप नहीं कर पा रहे हो गाइस, I am sorry, ये मेरे लिए, मेरे, मेरे लिए हारने वाली बात है। प्लीज do contact me, अगर आपको कहीं भी अटक रहे हो तो प्लीज मुझे कॉल करो, पूछो कहाँ पे फंसे हुए हो। मैं नहीं चाहता कि अगर आप मुझे कॉल नहीं करोगे ना, मुझे नहीं पता लगेगा कि आप फंसे हो कि एंजॉय कर रहे हो। बहुत से लोगों के मुझे मैसेज आ जाते हैं कि सर मजा आ रहा है, आप फंस गए हैं, मैं उनको निकाल देता हूँ। But if you are not calling me, I will never come to know कि you are into trouble. तो guys, if you are into a relationship with me, मेरी फैमिली का हिस्सा हो, मेरे स्टूडेंट ग्रुप का हिस्सा हो, कहीं कोई परेशानी है तो कॉल मी यार, I am just a call away. मेरा पर्सनल नंबर सामने है ना स्क्रीन पे, nine eight double one seven three five three five three. देखो तीन महीने बचे हैं बैंगलोर क्लास के, जो बुकिंग सर ऑन, बुकिंग कर दीजिए, क्योंकि उसके बाद में तीन महीने से पहले बैंगलोर में नहीं आने वाला हूँ। और now after H D F C bank, H D F C का भी सेम मैंने आपको कहा था, बिल्कुल same pattern H D F C भी बना रहा था। It was very clear कि पच्चीस सौ तेरह के आसपास में कल H D F C bank चल रहा था, एच डी एफ सी, और I was pretty sure that H D F C का जो ब्रेकआउट था, मैंने कहा था पच्चीस सौ से जब तक ऊपर है इट इज फाइन। कल का लाइव सेशन देख लो, this was my recording, this is recorded and this is available on the YouTube. मैंने कहा था पच्चीस सौ नहीं टूटना चाहिए, पच्चीस सौ नहीं टूटेगा, it will go back to पच्चीस सौ पचास, छब्बीस सौ के लिए स्टॉक चलेगा। और आज का हाई क्या रहा guys, this is a surprising high that it has made two five eight four. छब्बीस सौ मैंने कहा था, पच्चीस सौ चौरासी, माफी चाहूंगा सोलह रुपये रह गए यार, इतना तो इतना तो छोड़ सकते हो ना मेरे लिए। <laughs> मुझे बड़ा मजा आता है नंबर्स के साथ खेलने के लिए। Guys, I I treat stock market as a number game. You give me any script, any stock of the country, national, international, किसी भी कंट्री का स्टॉक मुझे दे दो, किसी भी करेंसी के बारे में मुझसे पूछ लो, किसी भी क्रिप्टो करेंसी के बारे में पूछ लो, I can give you the breakout and breakdown level. मैं चार्ट को ऐसे देखना जानता हूँ, मक्खन की तरह मुझे चार्ट समझ में आते हैं। इतना सा टाइम लगता है मुझे, just like whisker of a second या मतलब मिनट दो मिनट तो बहुत बड़ी बात हो जाती है एक स्टॉक का एनालाइज करने के लिए। चार्ट खुलते ही दिख जाता है मुझे क्या बोल रहा है वो। उसके बाद में अगर वो फ्यूचर ऑप्शंस का स्टॉक है, इंडियन मार्केट का स्टॉक है, तो मैं उसका एफ एन ओ देख लेता हूँ कि भैया कैसा बिल्डअप हो रहा है, क्या ऑप्शन चेन उसको कह रही है। अगर ऑप्शन चेन का स्टॉक नहीं है तब भी क्या पैसे नहीं बनाऊंगा मैं, तब भी मुझे चार्ट देखना आता है। मेरे पास मेरा ब्रेकआउट टूल है, मैं ब्रेकआउट देखता हूँ, स्टॉक ब्रेकआउट कहाँ से देगा। जब ब्रेकआउट देता है तो स्टॉप लॉस लगाता हूँ, आई राइड द ट्रेंड। आप वो क्यों नहीं करते हो? Try to ride the trend. So जितने भी लोग मेरा टूल इस्तेमाल कर रहे हैं गाइस, एंजॉय करो भाई, ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन लेवल से ऊपर खेलो और कुछ करने की जरूरत नहीं है। रोज के दो सौ रुपए कमाने की बजाय महीने के इकट्ठे बीस हजार कमाओ, वो ज्यादा बेटर है। अगर छोटे ब्रोकर, छोटे ट्रेडर हो आप, बड़े ट्रेडर हो तो रोज के हजार, दो हजार, पांच हजार कमाने की बजाय महीने में इकट्ठे लाख रुपए कमाने की कोशिश करो। कोई भी चार ट्रेड आपको ऐसे मिलेंगे महीने में जो आपको लाख रुपए कमा के दे देंगे। ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन से के ऊपर काम करो। कौन कहता है स्टॉक्स के ब्रेकआउट फाइंड आउट करना मुश्किल है? कल लाइव सेशन में बोल दिया यार, फ्लैग पैटर्न बन रहा है एच डी एफ सी के अंदर में और एच डी एफ सी bank के अंदर में, फ्लैग ब्रेकआउट हुआ, खटाक से सौ रुपए मिल गए, और क्या चाहिए आपको? चलो let us get back to Bank of Baroda. Bank of Baroda एक कंसोलिडेशन रेंज में मैंने कहा था अस्सी रुपए नहीं टूटना चाहिए, उसने अस्सी रुपए को आज भी नहीं तोड़ा है गाइस।
और Bank of Baroda is holding, हालांकि it is, it is trading below 81, तो 81 से नीचे जब तक है वो वीक रहेगा, खाली 50 पैसे नीचे है, बट नीचे है मेरे हिसाब से वो 70 पैसे नीचे, 80.30 की क्लोजिंग आज की। और ये चार बज के चालीस मिनट है जब मैं ये वीडियो शायद बन रहा है और 10 मिनट में ये वीडियो कंप्लीट होने वाला है। कुछ और स्टॉक्स लेने वाला हूँ, ज़्यादा नहीं लूँगा इसमें मैं, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और अगर आप चैनल पे नहीं हैं guys, please subscribe and do not forget to hit the bell notification. Please please share these videos guys, if you want to increase my family please share these videos. आपका प्यार मुझे कब मिलने वाला है? देखिए आप तो चैनल पे आ ही गए, आप चैनल पे और 10 लोगों को लेके आएंगे तो मेरी फैमिली बढ़ने वाली है, मुझे और मजा आने वाला है। मजा हमें लगेगा कि हमने किसी का भला किया, हमें लगेगा कि we are actually touching somebody's heart. अगर आपको लगता है कि मेरी बात आपके दिल तक चली जाती है, आपको लगता है ये चैनल पे दिल की बातें होती हैं और दिल से दिल तक चली जाती हैं, तो गाइस मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, please try and spread these videos as to as many as people as possible. जितनी भी ट्रेडर्स हैं, जितनी भी ट्रेडर्स कम्युनिटीज़ हैं, चाहे वो फेसबुक पे हों, चाहे आपके सोशल मीडिया हैंडल्स पे हो, ट्विटर पे हो, लिंक्डइन पे हो, कम से कम शेयर तो करो यार, कुछ तो वीडियोस जाके शेयर करो, कुछ तो मुझे लगेगा कि गुरु दक्षिणा वापस आई। अगर आप मुझे सच में गुरु मानते हो, if you treat me as a friend, as a mentor, तो कुछ तो पे बैक करो यार। पे बैक आप पैसे से नहीं मांग रहा हूँ, बट पैसे मैं, मैं पे बैक आपसे मांग रहा हूँ इन वीडियोस को शेयर करके, इस चैनल को शेयर करके। I hope आप मेरी रिक्वेस्ट को समझ पाएंगे, ठीक है। तो can I, can I get this video thousand like? मेरी आज तक किसी भी वीडियो पे हज़ार लाइक नहीं हुए गाइस, मेरे ख्याल से uh, हुए हैं, हुए हैं शायद दो ढाई हज़ार हुए हैं, बट ऐसे लाइव सेशन वाले और ऐसे वीडियोस के ऊपर नहीं हुए, क्योंकि हमने लाइक्स के पीछे भागते नहीं है। बट एक खेल करके देखते हैं गाइस, ठीक है। I I would request you to give this video a thumbs up. पसंद नहीं आए तो एटलीस्ट हज़ार डिसलाइक्स होने चाहिए भाई, ताकि यूट्यूब पे पता हो इतने भयंकर डिसलाइक किसी वीडियो को नहीं मिले। हम या तो डिसलाइक्स में खड़े होंगे या लाइक्स में खड़े होंगे, चूज कीजिए, ऑप्शन is yours, आप कैसे देखना चाहते हैं। Bank of Baroda is done, Bank of Baroda is weak below 81 और 81 से नीचे it can come back to 72, 70, 64, but chances are there that it can take a support of 80। 80 का सपोर्ट लेके ये बाउंस बैक करने की पूरी पूरी क्षमता रखता है। 81 से ऊपर जैसे निकलेगा वॉल्यूम्स इसमें वापस से आ जाएंगी और 90 और 100 रुपीज़ के लिए वापस चलेगा। तो घबराने की जरूरत नहीं है, अगर किसी वजह से 72 एक झटके में दिख जाए तो और खरीदना, घबराना नहीं। 72 से बहुत झटके से वापस आएगा ये, 72 से नीचे नहीं आएगा स्टॉक, ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। After the Bank of Baroda which will be next stock Asian Paints. यार my darling Asian paints, कितना बोला, क्लियरली बोला ले लो, 2260 का बॉटम बन गया है, 2260 का बॉटम बन गया है, अभी कहाँ चला गया एशियन पेंट्स यार। Asian Paints today is has close 2422 और एशियन पेंट्स ने जो हाई मारा है that was 2443, 2420 के आसपास की क्लोजिंग है। और आप मेरी बात पे विश्वास नहीं कर रहे थे कि ये कहाँ तक जा सकता है। मैंने आपको 2260 पे कहा था कि ये कम से कम 2400-2500 के लिए चलेगा, जिसको एवरेज करनी कर लो। ये मेरी स्टेटमेंट थी कि जो लोग 2800 पे फंसे हुए हैं they can average this stock out और लेके छोड़ो भाई, चलने दो। अभी क्या है 2401 का स्टॉप लॉस रहेगा, पोजिशनल स्टॉप लॉस जब तक 2401 रुपए से ऊपर में है। This is into a swing, swing towards 2450 and 2500, ठीक है। तो मेरे हिसाब से you can carry over this position और Intraday stop loss will be two four double one, two four zero one का स्टॉप लॉस रहेगा इसमें, और पोजिशनल स्टॉप लॉस है, और intraday stop loss two four double one का रहने वाला है। और this stock will ride two two four five zero, two five double zero. Stop loss होगा चौबीस सौ एक के आसपास का। Which is the next stock? चलो और कौन सा स्टॉक, रैंडम स्टॉक ले रहा हूँ यार, बिल्कुल रैंडम स्टॉक, ठीक है, ऐसे कोई ले नहीं सकता, आपको बता दूं। विप्रो, विप्रो की कल हमने बात की थी, एक आदमी ने पूछा था कि सर विप्रो मेरे पास फंसे हुए हैं, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ। तो मैंने कहा विप्रो यार होल्ड करो, विप्रो में टेंशन लेने वाली, वाली बात नहीं है। कहीं तीन सौ अस्सी अस्सी अगर आ गया तो ठीक है, नहीं तो चार सौ रुपये होल्ड हो गया तो और तेज रहेगा। जब तक चार सौ से ऊपर है ठीक है, फोर हंड्रेड से ऊपर में ब्रेकआउट में है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी से ऊपर जैसे ही चलेगा फोर फोर्टी वन टच करेगा विप्रो, घबराने की जरूरत नहीं है। पोजिशनल और स्विंग स्टॉप लॉस थ्री एटी का है, जो एवरेज करना चाहता है, जिनके पास पैसा है तीन सौ अस्सी आए तो और लेना, स्टॉप लॉस मत लगाना, एंजॉय करना ट्रेंड को। विप्रो के बाद में जस्ट डायल फिर से दो परसेंट बढ़ा गया, चलिए जस्ट डायल ले लेते हैं। और सबके स्टॉक्स नहीं ले पाऊंगा भाई, I am sorry, मुझे सब लोगों के स्टॉक्स याद नहीं है, जितने स्क्रीन पे लगे हुए उनमें से कुछ ले रहा हूँ। नाइन नाइन्टी फाइव हाई रहा एक हज़ार उन्नीस का, क्लोजिंग रही नाइन नाइन्टी थ्री। हमने इसको भी कल डिस्कस किया था कि अभी और चलेगा। जी हाँ, एक हज़ार चौबीस का वन जीरो टू फोर का जो हाई लगाया है, that is the resistance point now. Yes, one zero two four का वन जीरो वन नाइन का हाई लगाया है। One zero two four will act as a very very stiff resistance, जो अगर क्रॉस हो गया तो वापस से ग्यारह सौ, सवा ग्यारह सौ के लिए स्टॉक चलेगा, इलेवन हंड्रेड के लिए चल सकता है। But now the positional stop loss is, it has broken nine eighty seven actually, ठीक है, और nine eighty three, nine ninety two, nine ninety two, nine sixty one के आसपास जाके ये स्टॉक रिवर्स कर सकता है। नाइन सिक्सटी वन इसने आज लो लगाया है नाइन फिफ्टी टू का, कल दोबारा से ये स्टॉक नाइन सिक्सटी वन को टेस्ट कर सकता है गाइस। नाइन सिक्सटी वन ब्रेक करेगा, नाइन थर्टी तक आ सकता है। तो now stay away from Just Dial. Let me take one more stock, I think State Bank. State Bank में बहुत लोग फंसे होंगे, स्टेट बैंक में लोग काफी फंसे हैं गाइस। देखिए स्टेट बैंक का जब तक ये गैप नहीं भरता ना तीन सौ साठ से तीन सौ अस्सी का, ये स्टॉक में आप Trading नहीं कर पाएंगे अभी, बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो जब तक चार सौ रुपये से ऊपर डिसाइसिव नहीं चलता, इसमें ब्रेकआउट नहीं आएगा। ब्रेकआउट आने के चांसेस कम है। एक हाई लोअर लो और लोअर हाई बना रहा है, बिल्कुल एकदम नेगेटिव पैटर्न में लग रहा है। तो यहाँ पे थ्री सिक्सटी के आसपास की वेट कीजिए आने की, जो अपने पैसे से माल लेके बैठे हैं, जिनके पास टाइम है, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। थ्री सिक्सटी के आसपास दिख जाए तो सोचना मत, बाय कर लेना, एवरेज कर लेना, मुझे फोन तक करने की जरूरत नहीं है। एंड गाइज, जो भी बेंगलोर क्लास के बारे में जानना चाहते हैं, बुकिंग कराना चाहते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे है, बुक योर सीट्स नाउ, क्योंकि तीन महीने के बाद मैं नहीं मिलने वाला हूँ। फिर मत बोलना कि कोई सिखाने वाला मिला नहीं। अब सिखा रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही सिखा रहा हूँ जैसा मुझे आता है, अपना Trading स्टाइल सिखाने वाला हूँ, अपना लर्निंग स्टाइल सिखाने वाला हूँ, और इससे ज़्यादा क्या चाहिए। साथ में आपको मेरा trend trading calculator पूरे एक साल के लिए मिलेगा, जो आपको ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन लेवल निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। जो मेरी हेल्प करता है वो आपकी भी हेल्प करेगा, ठीक है। और दूसरी बात है, मेरे सेलेक्ट किए हुए स्टॉक्स, स्विंग स्टॉक्स, जो Best Delivery Stocks है, वो पूरे एक साल के लिए आपको फ्री देने वाला हूँ। मैं आपको बताऊंगा हर महीने दो से तीन स्टॉक, ज़्यादा भी हो सकते हैं अगर मुझे ज़्यादा समझ में आएंगे, बट वो स्टॉक्स वो होंगे जो कम से कम एक महीने से दो महीने के टाइम के पीरियड में आपको पंद्रह बीस परसेंट की रिटर्न जरूर निकाल के देंगे। तो ये मेरी कोशिश रहेगी, दावा नहीं है, कोशिश है, कोशिश अभी तक कामयाब रही है। गॉड नोस, जब तक माँ सरस्वती जुबान पे बैठी है चीज़ अच्छी होती रहेंगी। जब भगवान नाराज होगा तो, तो उसका तो कुछ कर नहीं सकते हैं। तो let's hope all, all well that ends well. I hope this video will help you a lot and if possible I will meet you tomorrow. Otherwise शायद एक दिन का ब्रेक ले लेंगे गाइस। एंड जैसे भी कुछ पॉसिबल होगा I will send you voice message, text message और वीडियो मैसेज, जो हो सकेगा, जो बन पड़ेगा बना के देंगे। Thank you so much for watching this video and if you have not subscribe the channel yet, do subscribe and hit the bell notification. Thank you so much, bye bye.